नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती परीक्षा 2022 के लिए सामान्य ज्ञान यानी कि जीएस का छठवां मॉडल पेपर हल करेंगे। इसके पहले पाँच मॉडल पेपर हल कराए जा चुके हैं, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सही वीडियो को देख सकते हैं। साथ में आप ग्रामीण विकास और सामान्य हिंदी का भी वीडियो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। और दोस्तों Unacademy पे जल्द ही जो है प्राइस हाइक होने वाला है, तो यदि आप यूपीपीएससी या फिर यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी कोर्स का subscription लेना चाहते हैं Unacademy पे, तो अभी आप ले सकते हैं। जल्द ही जो है इसके फीस में जो है आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगा। अभी ऑफर जो है तो आप जो subscription ले सकते हैं और अपनी तैयारी आप यूपीपीएससी की करना चाहते हैं या फिर यूपी ट्रिपल एस सी किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आप Unacademy लर्निंग ऐप से जुड़ के अपनी तैयारी को कर सकते हैं और आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में डिटेल दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और subscription लेते समय आप हमारा रेफरल कोड यूज कीजिएगा Exam Learner, जिससे आपको एडिशनल टेन परसेंट का वहाँ पे discount भी मिल जाएगा। दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है, जनहित याचिका जिसे पीआईएल कहते हैं, तो जनहित याचिका की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो यहाँ पे जो सही होगा सी ऑप्शन, न्यायिक पहल के द्वारा। 1980 के दशक के बाद भारत में सर्वोच्च न्यायालय की पहल पर जनहित याचिका की जो है शुरुआत की गई थी। और जनहित याचिका को पीआईएल यानी कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन भी कहा जाता है और इससे जुड़े हैं पीएन भगवती। तो एक जो है याद रखिएगा आप लोग। अगला प्रश्न आपका, मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हैं? तो बैरकपुर से, ये विकल्प सही हो जाएगा। मंगल पांडे बैरकपुर के विप्लव से जुड़े थे। इन्होंने बैरकपुर में चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था और अपने एजुडेंट पर जो है आक्रमण कर उसकी हत्या भी मंगल पांडे के द्वारा कर दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन डी मिलता है सूर्य की किरणों से, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। हॉकी के जादूगर व द विजार्ड के नाम से प्रसिद्ध खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद का जन्म स्थल कहाँ है? तो इनका जन्म स्थल है प्रयागराज, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अभी हाल ही में जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम भी बदलकर मेजर ध्यानचंद के नाम पर जो है कर दिया गया है, तो इसे भी आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी विषुवत रेखा को दो बार पार करती है?
तो है जायरे नदी। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अफ्रीकी महाद्वीप में स्थित जायरे नदी यह विषुवत रेखा को दो बार पार करती है। यह नदी नील के बाद अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है और सबसे बड़ी नदी जो है अफ्रीका की है वह है नील नदी। अगला प्रश्न है 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था केरल में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। मोपला केरल के मालाबार इलाके में बसे मुस्लिम किसान थे। किसानों ने 1921 में अंग्रेजों एवं हिंदू जमींदारों के विरुद्ध मोपला विद्रोह किया था। तो केरल के मालाबार से जुड़ा हुआ है, सन याद रखिएगा 1921 में यह विद्रोह हुआ था। वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में भारत को एक देशों की सूची में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को 135वां स्थान, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। Institute Institute for Economics and Peace Sydney के द्वारा घोषित वैश्विक शांति पुरस्कार 2021 में भारत का स्थान एक देशों की सूची में 135वां स्थान है भारत का। अगला क्वेश्चन है, प्रोस्टेट ग्रंथि से होने वाले स्राव ये किसमें प्रवेश करता है? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, मूत्र मार्ग में। प्रोस्टेट ग्रंथि से होने वाला स्राव मूत्र मार्ग में प्रवेश करता है और यह ग्रंथि मूत्राशय की ग्रीवा के नीचे जो है मूत्राशय के निकास के इर्द गिर्द मौजूद होता है। जैसे जैसे प्रोस्टेट बढ़ता है वैसे वैसे वह मूत्राशय के निकास को भी अवरुद्ध करता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान में है, इनको चिन्हित करिए। तो वह गोमती नदी, सी विकल्प सही हो जाएगा। गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी गोमती नदी का उद्गम क्षेत्र जो है फुलहर झील है, जिसे गोमत ताल भी कहा जाता है। फुलहर झील से गोमती नदी का जो है उद्गम होता है। और ये आपका फुलहर झील है कहाँ? तो ये उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में स्थित है फुलहर झील, जहाँ से जो है गोमती नदी निकलती है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। जैन धर्म में हथेली पर एक चक्र वाले हाथ द्वारा चिन्हित किया गया था, तो अहिंसा का ये ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। जैन धर्म में हथेली पर एक चक्र वाले हाथ द्वारा अहिंसा को चिन्हित किया गया है। अहिंसा जैन धर्म का मूल सिद्धांत है, इसे बड़ी सख्ती से पालन भी किया जाता है। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है, यानी कि किसके द्वारा बुलाया जाता है?
तो बुलाया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत किसी विधेयक पर दोनों सदनों के मध्य गतिरोध की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है, यानी कि बुलाई जाती है। और अध्यक्षता किसके द्वारा किया जाता है? संयुक्त बैठक का, तो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है, लेकिन बुलाता कौन है? तो राष्ट्रपति बुलाता है। अगला प्रश्न है, पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य था, तो गरीबी हटाओ, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य रोजगार स्तर में वृद्धि, गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता था। साथ ही इसके अंतर्गत रक्षा एवं कृषि उत्पादन में आत्मनिर्भरता पर बल भी दिया गया था। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। प्रकाश की किरण पानी से ग्लास तक जाती है, यह झुकता है तो सामान्य की ओर और यह धीमा हो जाता है। ये ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। जब प्रकाश की किरण विरल यानी कि पानी माध्यम से सघन यानी कि ग्लास माध्यम में प्रवेश करती है तो वह दोनों माध्यमों के पृष्ठ पर खींचे गए अभिलंब की ओर झुक जाती है, अर्थात सामान्य की ओर यह झुक जाता है और धीमा भी हो जाता है। तो ये ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। हाल ही में कौन 10 सितंबर 2021 का राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो यह सरदार इकबाल सिंह लालपुरा, ये ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सी ऑप्शन दिया गया अमीर खुसरो जहांगीर के दरबार में, तो गलत हो जाएगा आपका यहाँ पे। अमीर खुसरो ये अलाउद्दीन का दरबारी कवि था और अमीर खुसरो ये चिश्ती संप्रदाय के सूफी संत निजामुद्दीन औलिया के शिष्य भी थे। तो पूछा गया था कौन सा सही जोड़ा नहीं है, सी ऑप्शन सही नहीं है, बाकी सभी सही है आपका। उचित मूल्य की दुकानें निम्नलिखित में से किसका भंडार रखती हैं? पहला है खाद्यान्न, दूसरा है चीनी, तीसरा है मिट्टी का तेल। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ सही होगा? तो तीनों ही यहाँ पे सही हैं, खाद्यान्न भी, चीनी भी और मिट्टी का तेल। डी विकल्प सही होगा, सभी एक दो तीन। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत देखा जाए तो खाद्यान्नों के मूल्यों में वृद्धि को नियंत्रित करने और उपभोक्ताओं के लिए खाद्यान्नों की पहुंच सुनिश्चित करने में पर्याप्त रूप से योगदान दिया गया है। और उचित मूल्य की दुकानें खाद्यान्न हो गया, चीनी हो गया, मिट्टी का तेल व अन्य सभी खाद्य वस्तुओं का भंडार ये रखती हैं। तो सभी सही होगा यहाँ पे, एक दो तीन। अगला प्रश्न अब देखते हैं कि किसी सफ़ेद कपड़े में लगा करी का दाग साबुन लगाने पर लाल भूरे रंग में बदल जाता है क्योंकि साबुन की प्रकृति होती है।
तो क्षारकीय प्रकृति होती है। सी ऑप्शन सही होगा। साबुन यह उच्च अणुभार वाले कार्बनिक वसीय अम्लों में के सोडियम लवण है। साधारण तापक्रम पर साबुन नरम, ठोस एवं अवाष्पशील पदार्थ है और यह कार्बनिक मिश्रण जल में घुलकर जो है झाग उत्पन्न करता है। और इसका जलीय घोल देखा जाए तो क्षारीय होता है, जो लाल लिटमस को यह नीला कर देता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन अगस्त 2021 को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार में शामिल नहीं है? तो एल्फ्रेड हिचकॉक, डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। 31 अगस्त 2021 को पाँच व्यक्तियों को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया गया है, जिनमें स्टीवन मुंशी हैं, मोहम्मद अमजद साहिब हैं, फिरदौसी कादिर हैं, वाच डॉगक हैं और रोबर्टो वैलोन हैं। इसमें रोबर्टो वैलोन है, ना कि एल्फ्रेड हिचकॉक। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? चार कथन दिया गया, इसमें से एक सही नहीं है, वो आपको बताना है। तो जो डी ऑप्शन में लिखा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल के साथ अन्य किसी भी उच्च न्यायालय या अदालतों की सुनवाई कर सकता है, ये आपका गलत हो जाएगा। भारतीय उच्चतम न्यायालय 28 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया था, ये आपको पता होगा। और उच्चतम न्यायालय का स्वरूप जो है भारत सरकार अधिनियम 1935 1935 के अंतर्गत स्थापित जो है भारतीय संघीय न्यायालय ने लिया था। और सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल को छोड़कर किसी भी उच्च न्यायालय या न्यायाधिकरण के मामले की सुनवाई कर सकता है। तो आपसे पूछा गया था कौन सा सही नहीं है, तो डी ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे सही नहीं है। अगला प्रश्न है, 25 नवंबर 2020 को अर्जेंटीना के विश्व प्रसिद्ध फुटबॉलर डिएगो माराडोना का निधन हो गया। उनके नेतृत्व में अर्जेंटीना की टीम ने जो है किस वर्ष जो है विश्व कप जीता था? तो 1986 में जीता था। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस शहर में 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना की थी? तो बॉम्बे, वर्तमान मुंबई, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना मुंबई में की गई थी। और स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ही ये पूछा था, सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसके द्वारा की गई है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ही सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक जो है लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है, सितंबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किस राज्य में घर तक फाइबर योजना प्रारंभ की गई?
तो बिहार में, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बिहार राज्य में घर तक फाइबर योजना की शुरुआत सितंबर 2020 में की थी। और शिफ्ट कंट्रोल और एएलटी निम्न में से किस श्रेणी के उदाहरण है? तो ये उदाहरण है मॉडिफायर कुंजी के। मॉडिफायर कुंजी में आपका शिफ्ट भी आ जाएगा, कंट्रोल भी आ जाएगा और एएलटी भी आ जाएगा। उत्तर प्रदेश में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना की गई तो किया गया 1955 में। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय उत्तर प्रदेश की स्थापना 1955 में की गई थी। और अंतिम प्रश्न है, कौन सा पश्चिम से पूर्व की ओर पहाड़ों का सही क्रम से स्थापन है? पश्चिम से पूर्व की ओर पूछा गया है। तो यहाँ पे देखा जाए तो सबसे पश्चिम में है गारो खासी, उसके बाद जयंतिया, ये सभी मेघालय की पहाड़ियाँ हैं। गारो खासी तथा जयंतिया ये भारत के पूर्वोत्तर राज्य मेघालय में स्थित पहाड़ियाँ हैं। गारो मेघालय के पश्चिमी भाग में है, खासी मध्य भाग में है और जयंतिया ये पूर्वी भाग में स्थित हैं। तो पश्चिम से पूर्व जो क्रम होगा तो गारो खासी जयंतिया का ये ऑप्शन सही हो जाएगा। ये पूछा जाता है गारो खासी और जयंतिया किस राज्य की जो है पहाड़ी हैं और इन्हीं के नाम पर जो है वहाँ की जनजातियों का भी नाम है, तो मेघालय की। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका सामान्य ज्ञान का छठवां जो है मॉडल पेपर। इसके पहले पांच मॉडल पेपर अपलोड किए गए हैं, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ से सभी वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों Unacademy पे यदि आप यूपीपीएससी या फिर यूपी ट्रिपल एस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy लर्निंग ऐप से जुड़ के अपनी तैयारी को आप कर सकते हैं और आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा प्ले स्टोर से जाके, और आप जो अपने मोबाइल नंबर के थ्रू लॉगिन करके आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आपको किस एग्जाम की प्रिपरेशन करना है। गोल सेलेक्ट करने के बाद आपको उसी से रिलेटेड वीडियो देखने को मिलेंगे और आप subscription लेकर जो है आप अपनी तैयारी को कर सकते हैं। Unacademy ज्वाइन करने के एडवांटेज देख सकते हैं, आपका कॉम्बो ऑफर अभी चल रहा है Unacademy पे, और अभी UPPSC prelims GS paper first के लिए स्कॉलरशिप टेस्ट सीरीज भी चलाया जा रहा है, तो उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और यूपीपीएससी कॉम्बैट जो कि आपका 27 मार्च को, जिसमें आपको 70 क्वेश्चन हल करने होंगे 60 मिनट में, इसमें फर्स्ट से लेकर के जो है फिफ्टी रैंक तक के लिए जो भी कैंडिडेट होंगे उनको जो है स्पेशल जो है प्राइस यानी कि आपका उपहार भी इसमें दिया जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका आपको डिटेल दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। फिर आपका U P P S C R O R mains exam की प्रैक्टिस जो टेस्ट भी Unacademy पे आपको मिल जाएगा, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बैच कोर्सेज जो भी अवेलेबल हैं, U P P S C mains optional है। फिर आपका विजयी भव U P P S C P C S mains batches दो हज़ार इक्कीस जो है आप देख सकते हैं, आप इनरोल हो सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दिया गया है। और लक्ष्य U P P S C दो हज़ार तेईस जिसमें आपको एक साल में प्रीलिम्स और मेंस की जो है कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी। आप देख सकते हैं Unacademy के Top Educators के द्वारा जो है आपके पूरे सिलेबस को जो है कंप्लीट कराया जाएगा। उसके बाद है UP triple S C Lekhpal exam और वीडियो एग्जाम के लिए भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं Unacademy लर्निंग ऐप से। और कांस्टेबल एग्जाम के लिए भी आप यूपी पुलिस के लिए देख सकते हैं, यहाँ पे अभी ऑफर चल रहा है, इस पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। थ्री मंथ का पंद्रह सौ रुपये है, छः मंथ का सत्ताईस सौ रुपये और बारह मंथ यानी कि एक साल का subscription लेते हैं तो आपको तैंतीस सौ रुपये में जो है कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी यूपी पुलिस की। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके जो है देख सकते हैं, पूरा लिंक दे दिया गया, डिटेल आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। तो आप यदि subscription लेते हैं Unacademy पे तो हमारा Referral code आप यूज कीजिएगा Exam Learner, जिससे आपको वहाँ पे एडिशनल टेन परसेंट का discount भी देखने को मिलेगा। तो ये subscription लेते समय Referral code Examlearner जरूर यूज़ कीजिएगा।